हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब बच्चों? ठीक तो हैं? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे। और जो पिछले पाठ पढ़ाए थे उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। आज हम पाठ वे भी क्या दिन थे के प्रश्न उत्तर करेंगे। ये पाठ जो है वे भी क्या दिन थे आज के समय में सटीक बैठ रहा है। प्रश्न एक, कुंभी के हाथ में जो किताब आई थी वह कब छपी होगी? बच्चों, कुंभी के हाथ में जो किताब आई वह आज के ज़माने में छपी हुई होगी। रोहित ने कहा, जब कितनी पुस्तकें बेकार जाती हैं, एक बार पढ़ी और फिर बेकार हो गई, क्या सचमुच में ऐसा होता है? नहीं, हमेशा ऐसा नहीं होता है। कई पुस्तकें एक बार पढ़कर फेंक दी जाती हैं और वे बेकार हो जाती हैं, पर हमेशा ऐसा नहीं होता। लाइब्रेरी में पुस्तकें सालों साल चलती हैं और इन्हें लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह स्कूल लाइब्रेरी में भी पुरानी पुस्तकें संभाल कर रखी जाती हैं और इनका उपयोग भी होता है। अगला प्रश्न, कागज़ के पन्नों की किताब और टेलीविज़न पर चलने वाली किताब में तुम इनमें से किसको पसंद करोगे और क्यों? उत्तर, हम कागज़ के पन्नों की किताब को पसंद करेंगे क्योंकि वह हमेशा हमारे पास रहेगी और उसे पढ़ने तथा इधर उधर ले जाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। जबकि बच्चों, टेलीविज़न के पर्दे पर चलने वाली किताब को हर जगह ले जाना संभव नहीं होगा। यहाँ तक कि अगर लैपटॉप में भी से आप ई बुक पढ़ रहे हैं तो वो भी संभव नहीं हर जगह ले जाएं। प्रश्न संख्या चार, बच्चों अभी तो हम कागज़ पर लिखी किताब पर पढ़ते हैं, ई बुक से पढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले किस तरह की छपाई होती होगी और क्या क्या मुश्किलें आती होंगी, आइए उससे प्रश्न का उत्तर देखते हैं। कागज़ से पहले की छपाई लकड़ी, पत्तों तथा धातु से बने पात्रों पर होती थी और इसमें काफ़ी मुश्किल आती थी। इन्हें पहले समतल करना और उन पर लिखना इतना आसान नहीं था। बच्चों, ये है भोजपत्र का वृक्ष या पेड़। अगला प्रश्न, तुम मशीन की मदद से पढ़ना चाहोगे या अध्यापक की मदद से? दोनों में पढ़ने के लिए किस किस तरह की आसानियाँ और मुश्किलें हैं? उत्तर, हम अध्यापक की मदद से पढ़ना चाहेंगे। अध्यापक बच्चों को आसानी से समझा लेते हैं, लेकिन कई बार अध्यापक बच्चों को कुछ विषय नहीं समझा पाते हैं। वहीं मशीन से पढ़ाई में बच्चों को समझने में मुश्किल होगी, लेकिन मशीनें पढ़ाई के सभी विषयों की जानकारी आसानी से प्राप्त करा सकती हैं। और बच्चों, एक बहुत बड़ा अंतर है कि आप जहाँ पर गलती करेंगे अध्यापक आपको वहीं पर टोक कर सही कर देंगे, लेकिन मशीन के साथ ऐसा नहीं है। वह आपसे कुछ नहीं कहेगी और गलत उत्तर दिखा देगी। मशीनें इंसानों की बराबरी नहीं कर सकती। वे भी क्या दिन थे, बीते दिनों की प्रशंसा में कही जाने वाली ये बात तुमने कभी कभी किसी से सुनी होगी, जैसे दादी नानी अक्सर कहती रहती हैं वे भी क्या दिन थे।
अपने बीते दिनों के बारे में और सोचो, बताओ किन दिनों में से किस समय के बारे में तुम वे भी क्या दिन थे कहना चाहोगे? उत्तर, जब हम छोटे थे तब सभी हमसे बहुत प्यार करते थे, साथ ही हमारी सभी इच्छाएं माता पिता द्वारा पूरी की जाती थी। उन्हीं दिनों के लिए हम कहना चाहेंगे वे भी क्या दिन थे, क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं, हमें हर बात के लिए रोका और टोका जाता है, हमें हर समय पढ़ने के लिए कहा जाता है, इसलिए हम कहेंगे वे भी क्या दिन थे। कितने सुखद होते हैं बचपन के दिन, कुछ भी करने की आज़ादी। अगला प्रश्न, परेशान 1967 में हिंदी में छपी इस कहानी की कल्पना की गई है कि सालों बाद स्कूल की जगह मशीनें ले लेंगी। तुम भी कल्पना करो कि बहुत सालों बाद यह कैसी होगी। पेन, घड़ी, टेलीफोन, मोबाइल, टेलीविज़न, कोई और चीज़ के बारे में तुम सोचना चाहो। उत्तर, पेन। बहुत साल बाद पेन लेजर किरणों वाले हो सकते हैं जिन्हें दूर से भी लिखा जा सकता है। ऐसे पेन होंगे जिनसे हम दूर से भी कहीं से भी लिख लेंगे। अगला उत्तर, घड़ी। बहुत सालों बाद घड़ी कंप्यूटर कंप्यूटर के माध्यम से चलेंगी और उनमें सुइयाँ भी नहीं होंगी। बच्चों, अभी ऐसा पेन तो नहीं आया है, लेकिन ऐसी घड़ियाँ मार्केट में आ चुकी हैं। आप देखते हैं ना, जो आजकल घड़ियाँ बच्चे पहनते हैं उनमें सुइयाँ नहीं होती हैं, बल्कि सीधा टाइम और फ़ोन वगैरह सारी सुविधाएं उसमें होती हैं। अगला, टेलीफोन, मोबाइल। बहुत सालों बाद टेलीफोन मोबाइल का आकार काफ़ी छोटा हो जाएगा, इसमें सुविधाएं भी होंगी। जैसा कि आजकल हर कंपनी एक नया नया फ़ोन, नए नए मॉडल निकाल रही है और आप देख रहे हो उसमें नई नई सुविधाएं आ रही हैं। जो फ़ोन हमने आज लिया उसको दो तीन महीने बाद अगर आप देखेंगे तो जो नया फ़ोन मार्केट से आया है उसमें उसके मुकाबले में कई नए फीचर्स होंगे। तो ये भी हो चुका है। टेलीफोन बहुत सालों बाद टेलीविज़न पतले आकार के आने लगे और दीवार में ही लटकाए जा सकेंगे। बच्चों, आजकल ऐसे टेलीविज़न आ चुके हैं, हम लोगों के घरों में हैं जो दीवार पर लटकाए जाते हैं, फ्लैट टेलीविज़न। रसोई घर का सामान, आने वाले समय में रसोई घर में इस्तेमाल होने वाला सामान भी काफ़ी आधुनिक होगा। इसमें बहुत सी चीज़ें बिजली से चलने वाली होंगी। बच्चों, आजकल आप देख रहे हैं ना, माइक्रोवेव, मिक्सी, जूसर, सब कुछ बिजली से चलने वाला सामान है। मॉडर्न युग ने जीवन को बहुत आसान बना दिया है। आधुनिक युग की जो चीज़ें उन्होंने जीवन को बहुत सरल बना दिया है। आसिमोव की कहानी इक्कीस सौ पचपन यानी भविष्य में आने वाले समय के बारे में है। फिर भी कहानी में थे का इस्तेमाल हुआ जो बीते समय के बारे में बताता है। ऐसा आपको क्यों लगा? ऐसे लिखने का कारण है कि कहानी बेशक भविष्य की हो, परंतु इसमें वर्तमान समय दिखाया गया है। वहाँ के बच्चे आज के समय के बारे में बात कर रहे हैं जो बीत गया है, इसलिए इसे बीते समय को दर्शाने के लिए क्रिया शब्द थे का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, नीचे कुछ वस्तुओं के नाम दिए गए हैं, बड़ों से पूछकर पता करो कि 20 साल पहले इनकी क्या कीमत थी और अब इनका कितना दाम है। आलू, लड्डू, शक्कर, दाल, चावल, दूध। बच्चों, 20 साल पहले इनकी कीमत बहुत कम थी क्योंकि उस समय आय के साधन भी कम थे और आय भी बहुत कम थी। और आजकल इनकी कीमत है आलू दस रुपये प्रति किलो और 20 साल पहले दो रुपये प्रति किलो, लड्डू एक सौ पचास रुपये प्रति किलो और 20 साल पहले दो रुपये प्रति किलो। शक्कर आजकल चालीस रुपये प्रति किलो है, जबकि 20 साल पहले पाँच रुपये प्रति किलो थी। दाल पिचहत्तर रुपये प्रति किलो, जबकि 20 साल पहले सोलह रुपये प्रति किलो थी। चावल पच्चीस रुपये प्रति किलो है, जबकि 20 साल पहले पाँच रुपये प्रति किलो था। दूध उनतालीस रुपये प्रति किलो है, जबकि 20 साल पहले दस रुपये प्रति किलो था। तो बच्चों, जैसे जैसे आय के साधन और आय के स्रोत बढ़े हैं, आय बढ़ी है, वैसे वैसे चीज़ों की कीमत भी बढ़ना उचित है, क्योंकि महंगाई के साथ ये तो होना ही था। अगला प्रश्न, आज हमारे कई काम कंप्यूटर की मदद से होते हैं। सोचो और लिखो कि अपने व्यक्तिगत और सार्वजनिक जीवन में हम कंप्यूटर का इस्तेमाल किन किन उद्देश्यों के लिए करते हैं। बच्चों, किन किन कामों के लिए करते हैं? आइए इसका उत्तर देखते हैं कि हम किन का व्यक्तिगत कामों के लिए और किन सार्वजनिक कामों के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। उत्तर है, फिल्म देखने के लिए, नई नई खबरें जानने के लिए और किसी विषय पर खोज करने के लिए व्यक्तिगत रूप से हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं, जबकि सार्वजनिक रूप से चित्र बनाने के लिए, व्यापार का हिसाब किताब रखने के लिए, ईमेल भेजने के लिए हम सार्वजनिक रूप से कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, आज का युग कंप्यूटर का युग है और कहीं ना कहीं हम सब लोग अब कंप्यूटर पर डिपेंड यानी आश्रित होने लगे हैं और हर काम कंप्यूटर की सहायता से किया जाने लगा है। जैसे आजकल कोरोना काल में आप लोगों की ऑनलाइन पढ़ाई भी कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल की मदद से हो रही है ना, ऐसे ही। अगला प्रश्न, जानकारी देने या लेने के लिए कई तरीके अपनाए जाते हैं। हम जो कुछ सोचते हैं, महसूस करते हैं, जैसे अभिव्यक्त करने या बताने के लिए कई ढंग हो सकते हैं। बॉक्स में कुछ साधन दिए गए हैं, उनका वर्गीकरण करके वर्गीकरण अलग-अलग बांटकर ग्रुप में नीचे दी गई तालिका में लिखो। जैसे संदेश, फोन, चित्र, फैक्स, अभिनय, विज्ञापन, mobile, internet, radio, notice, TV, तार, नृत्य के हाव भाव, संकेत भाषा, मोबाइल संदेश, हस्ताक्षर आदि। बच्चों, इन्हें अलग अलग उसमें वर्गीकरण करना है। आइए इसका उत्तर देखते हैं। इसमें जानकारी को आर से दर्शाएंगे। जानकारी किस किस चीज़ों से मिलती है बच्चों? रेडियो, विज्ञापन, नोटिस, टीवी, फैक्स, इंटरनेट, हस्ताक्षर की किसके साइन है, चित्र इत्यादि से हमें जानकारियाँ मिलती हैं। ये किसके हैं और किसके द्वारा भेजे गए हैं और किसने बनाए हैं। जबकि भावनाएं कौन कौन सी होती हैं? अभिनय, नृत्य के हाव भाव, संकेत भाषा, इशारे करके आप बोलते हैं ना उसे संकेत भाषा, संदेश, फोन, मोबाइल, तार, ये सब भावनाएं व्यक्त करने के साधन है। अगला प्रश्न, डायरी लिखना एक निजी काम या शौक है, शौक हॉबी। तुम अपनी डायरी किसी को और को पढ़ने को देते हो या नहीं, यह तुम्हारी अपनी मर्जी है। कई व्यक्तियों ने अपनी डायरियां छपवाई भी हैं ताकि अन्य लोग उन्हें पढ़ सकें। ऐसी कोई भी डायरी खोज कर पढ़ो और उसका कोई अंश कक्षा में सुनाओ। अपनी डायरी बनाओ और उसमें खुद से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें लिखो। तो बच्चों, इसमें जो पहला और दूसरा प्रश्न है उसका उत्तर आप स्वयं करेंगे, क्योंकि अपने बारे में आप सबसे अच्छा खुद जानते हैं। और तीसरा प्रश्न है, डायरी में आप अपने स्कूल के बारे में क्या लिखना चाहोगे? बच्चों, इसका उत्तर आप स्वयं भी कर सकते हैं, फिर भी संकेत रूप में एक उत्तर मैं आपको बताई देती हूँ। डायरी में अपने स्कूल के अध्यापक, अध्यापिकाओं, प्रधानाचार्य, अनुशासन और वहाँ बने सहपाठियों के बारे में लिखना चाहें। बच्चों, डायरी सबसे अच्छी दोस्त होती है, एक बार उससे दोस्ती करके तो देखिए। अगला प्रश्न, दोस्तों के साथ बात करके अंदाज लगाओ कि पचास साल बाद इनमें से क्या-क्या बदल जाएगा। जैसे कि फिल्मों में क्या बदल जाएगा, गांव की हालात में क्या-क्या बदलाव आ जाएगा, तुम्हारी परिचित किसी नदी में, तुम्हारे घर, गांव या शहर के आसपास कोई नदी हो उसमें क्या-क्या बदल जाएगा, स्कूलों में क्या-क्या बदल जाएगा। तो आओ बच्चों इसका उत्तर देखते हैं। फिल्मों में फिल्में बनाना सरल हो जाएगा, सोच के अनुरूप फिल्में बनाई जा सकेंगी, इसमें अत्याधुनिक यंत्रों का उपयोग करके मनचाहे दृश्यों को फिल्माया जा सकेगा। आपकी जैसी इच्छा होगी आप वैसे ही बोलोगे, कंप्यूटर उसको वैसे ही फिल्मा देगा। क्या पता इसमें कलाकारों को साल भर तक काम करने की आवश्यकता भी ना पड़े। कौन जाने कि केवल सामने एक पिक्चर लगाई उससे ही सारा काम हो जाए, उसके स्थान पर कंप्यूटर की सहायता ली जाए या कुछ भी उन्हें करना ना पड़े साल साल भर और अच्छी फिल्में बनकर तैयार हो जाए। बच्चों, इस तरह फिल्म के क्षेत्र में हम देख रहे हैं ना, अत्याधुनिक यंत्रों, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप और बहुत सी आधुनिक चीज़ें हैं जिनकी सहायता से ऐसा किया जा रहा है। अगला, गांव भी शहरों की तुलना में अत्याधुनिक हो जाएंगे, यहाँ पर भी अत्याधुनिक संचार के माध्यम पहुँच जाएंगे। वैसे ही बच्चों आजकल गांव में शहरों की तरह बहुत सारे आधुनिक चीज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा है। हर गांव का अपना बड़ा विद्यालय होगा, हर गांव शिक्षित होगा, खेती करने के लिए अत्याधुनिक साधन उपलब्ध होंगे। हाँ बच्चों, आधुनिकता के इस दौर में गांव भी शहरों से पीछे नहीं है, चाहे वो पढ़ाई लिखाई हो, कृषि हो, हर क्षेत्र में गाँव ने भी तरक्की की है और अगले पचास सालों में तो गांव भी पूरी तरह से शहर बन जाएंगे। इसमें कोई सोचने की बात ही नहीं है कि गांव भी शहर लगने लगेंगे और गांव शायद रहेंगे ही नहीं फिर। बच्चों, इसी तरह नदियों में भी तरह तरह के बदलाव आ जाएंगे, जैसे कचरा वगैरह इकट्ठा हो जाएगा। आइए उत्तर देखते हैं। तुम्हारी परिचित किसी नदी नदी में गंदगी का विशाल ढेर हो जाएगा। ऐसा भी हो सकता है उसका अस्तित्व ही समाप्त हो जाए, मतलब उसका अस्तित्व ही खत्म कर दिया जाए और वहाँ पर बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें बन जाए, गगनचुंबी आसमान को छूने वाली। बच्चों, हो सकता है जो नदियां हैं वो बिल्कुल ही खत्म हो जाए और उन्हें पाट करके उनको बिल्कुल समतल करके उनके ऊपर मिट्टी वगैरह डाल के वहाँ पर बड़ी बड़ी इमारतें बना दी जाए। ये भी संभव है क्योंकि जिस हिसाब से आबादी बढ़ रही है, हो सकता है नदियों का अस्तित्व ही खत्म कर देगी आबादी। प्यारे बच्चों, आप इस देश के भावी नागरिक हैं तो इस विषय में अपने साथियों से जरूर चर्चा कीजिए। अगला प्रश्न, स्कूल में स्कूल में ब्लैक बोर्ड और चाक के स्थान पर बड़े बड़े पर्दों के माध्यम से समझाया जाएगा। ये भी स्कूल में आ ही चुका है लगभग लगभग हर स्कूल में। स्कूलों में वर्दी हटा दी जाए, इमारतों के स्थान पर बच्चों को प्रकृति के स्थान में पढ़ाया जाए। ये टफ है बच्चों, प्रकृति के स्थान में पढ़ाना, क्योंकि अगर आने वाले पचास सालों में इसी तरह औद्योगिकरण वगैरह होता रहा तो फिर कोई ऐसी जगह बहुत कम बचेगी जहाँ पर प्रकृति हो, हर तरफ हरियाली हरियाली हो। तो ये थोड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन आप अपने अनुभवों के आधार पर अपने स्कूल के वातावरण को देखते हुए इसका उत्तर अपने अनुरूप लिख सकते हैं। अच्छा बच्चों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।
बच्चों, अगले वीडियो में हम पार्ट एक दिन की बादशाहत के क्वेश्चन आंसर करेंगे। इसका सारांश हमने पहले ही कर दिया है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। बाय बाय बच्चों।